नमस्कार दोस्तों, यह है Bajaj Pulsar 125 neon BS6। ये pulsar 125 neon का split seat disc CBS variant है। इसमें चार वेरिएंट आते हैं और छह कलर का ऑप्शन मिलता है। और आप देख रहे हैं pulsar 125 का मैट नियॉन ग्रीन कलर। इसके फीचर्स क्या है, माइलेज क्या है और इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का विंड शील्ड का ग्लास मिल जाता है, जिसके ऊपर bajaj की ब्रांडिंग मिल जाती है। और यहाँ पर आपको मैट फिनिश का वाइजर मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको ग्रीन कलर की लाइनिंग देखने को मिल जाती है। और इसके जो इंडिकेटर हैं वो शार्प टाइप के बल्ब वाले दिए गए हैं। और इसकी हेडलाइट की बात करें तो यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है, जिसके अंदर बल्ब दिया गया है। जैसा कि मैं आपको इसको ऑन करके दिखा देता हूँ, तो यहाँ से आप इसकी रोशनी को देख सकते हो। और इसके ऊपर की साइड में आपको दो पायलट लैंप देखने को मिल जाती हैं। और इसका जो फ्रंट वाला मडगार्ड है वो मैट फिनिश में दिया गया है। और यहाँ से आप इसके टायर की ग्रिप को देख सकते हो। और इसका जो मडगार्ड है वो डुअल टोन कलर में दिया गया है। और यहाँ पर आपको 240 mm की डिस्क ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके फ्रंट वाले टायर के साइज की बात करें तो 80 117 का टायर साइज दिया गया है। इसमें एमआरएफ कंपनी के ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं और ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। और इसमें आपको जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं इसके फ्रंट में। तो अब हम बात करें इसके मीटर कंसोल की, तो इसमें आपको वही पुराना वाला डिजिटल और एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको आरपीएम की लिमिट और यहाँ पर आरपीएम की indication light, turn signal indication light और गियर की न्यूट्रल लाइट और main headlight indication light, engine malfunction light और यहाँ पर फ्यूल की रीडिंग और यहाँ पर किलोमीटर की रीडिंग और ट्रिप मीटर और यहाँ पर और किलोमीटर पर आवर की स्पीड और यहाँ पर आपको ट्रिप मीटर को एडजस्ट करने के लिए बटन मिल जाती है। और यहाँ से आप इसके हैंडल बार रॉड को देख सकते हो। और इसमें जो साइड मिरर हैं वही आपको पुराने वाले मिल जाते हैं जो आपको पुरानी प्लेटिना बाइक में मिलते थे। और यहाँ पर आपको और passing switch, low beam, high beam switch और इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच दिया गया है। इस बाइक में दोस्तों आपको जो है सिंगल हॉर्न ही मिलता है, यहाँ पर आपको डबल हॉर्न नहीं मिलता। इसके दूसरी साइड में इंजन किल का स्विच और यहाँ पर सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसका जो कलर है वो मैट फिनिश में दिया गया है, जिसके ऊपर ग्रीन कलर की स्टिकरिंग की गई है, ग्राफिक्स दिए गए हैं। और इसके फ्यूल टैंक के काउल के ऊपर भी देख सकते हैं, यहाँ भी आपको ग्रीन कलर की ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर pulsar का थ्री डी में लोगो दिया गया है जो कि रबड़ का है। और यहाँ पर आपको जो है टैंक पैड भी मिल जाता है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है इस बाइक को। और इसके बैटरी पैनल पर भी देख सकते हैं, यहाँ भी आपको थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन मिल जाता है ग्रीन कलर का। और यहाँ पर इसके सस्पेंशन की बात करें रियर वाले की, तो यहाँ पर आपको जो है ट्विन गैस शॉक टाइप के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसको आप आसानी से एडजस्ट भी कर सकते हो अपने वेट और डिमांड के हिसाब से। जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं इसका जो सस्पेंशन है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। और इसके पीछे वाले टायर के साइज़ की बात करें तो यहाँ पर सौ नब्बे सत्रह का टायर साइज मिल जाता है। ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स दिए गए हैं और यहाँ पर ग्रीन कलर की स्टिकरिंग की गई है इसके एलॉय व्हील्स के ऊपर और 130 mm की ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके ऊपर की साइड में आपको एक टायर हगर भी मिल जाता है जो कि आपकी बाइक को गंदा होने से बचाता है। इसके सीट काउल के ऊपर 125 का 3D में लोगो मिल जाता है रबर प्रिंट के साथ ग्रीन कलर का और यहाँ पर आपको दो ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं और इसकी जो सीट है वो स्प्लिट टाइप की दी गई है जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस करती है और इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट दी गई है और इसकी जो Split Seat की वजह से इसका जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगता है Bajaj Pulsar का। और इसके पीछे की साइड से आप देख सकते हो और यहाँ भी आपको जो है एलईडी की टेल लैंप मिल जाती है पीछे की साइड में, जो आपको पहले इस Bajaj Pulsar में मिलती थी। यहाँ पर नीचे रिफ्लेक्टर और साइड में बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि शार्प टाइप के दिए गए हैं। अब चलते हैं इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ भी इसके सीट कॉल के ऊपर 125 की बैजिंग मिल जाती है और इसके पैनल पर भी आपको ग्रीन कलर की स्टिकरिंग मिल जाती है और इसके फ्यूल टैंक की जो कैपेसिटी है वो 11.5 लीटर की दी गई है, साढ़े ग्यारह लीटर की दी गई है। और इसके पीछे की साइड में एक कंपनी फिटेड ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड मिल जाता है जो कि काफ़ी बड़ा है। और यहाँ पर सस्पेंशन और इसके चैनसेट कवर की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली कवर चैनसेट कवर मिल जाता है जो कि मेटल का दिया गया है, जो कि काफ़ी मजबूत है। और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है जो कि पिलियन के लिए दिया गया है। और यहाँ से आप इसकी डिज़ाइन को देख सकते हो। और यहाँ पर आपको जो है एक लॉकर दिया गया है जो कि इसके पैनल को खोलने के लिए है। और यहाँ पर आपको जो है साइड स्टैंड और मेन स्टैंड मिल जाते हैं और एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है इस बाइक में। और यहाँ पर फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है जो कि मैनुअल में है। जैसा कि यहाँ से आप फाइव स्पीड का लोगो देख सकते हो। यहाँ पर आपको Bajaj DTSI की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, जैसा कि इस बाइक में आपको DTSI engine मिलता है। और यहाँ पर कंपनी फिटेड आपको एक लेग गार्ड और सिंगल हॉर्न मिलता है। और यहाँ पर आपको एक सीट कॉल भी मिल जाता है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें दिया गया है 124.4 सीसी का air cooled four stroke two valve twin spark BS6 compliant DTSI engine. इसकी मैक्सिमम पावर है 11.8 पीएस की 8500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.8 एनएम का 6500 आरपीएम पर। इसका कर्व वेट है 142 केजी। इसके सबसे अच्छे फीचर्स की बात करें तो इस बाइक में ई कार्बोरेटर और पेट्रोल टी का ऑप्शन मिल जाता है और इसकी जो फ्यूल सप्लाई है वो ई कार्बोरेटर के थ्रू होती है। जैसा कि इस बाइक में अगर आप कम पेट्रोल भी रिजर्व करके रखते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी इंजन से रिलेटेड। जैसा कि फ्यूल इंजेक्शन वाली जो बाइक होती हैं उनमें दो से तीन लीटर पेट्रोल रिजर्व करके रखना पड़ता है, जो कि बहुत लोगों के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता। जैसा कि जो पेट्रोल की जो कीमत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अब मैं इसके माइलेज की बात करूं तो दोस्तों इसका जो माइलेज वो लगभग 55 से 60 किलोमीटर का आसानी से इस बाइक में आपको मिल जाएगा। जैसा कि इसका जो इंजन है वो DTSI technology वाला है जो कि 125 सीसी का है। और यहाँ पर इंजन के लिए एक प्लास्टिक का इंजन काउल दिया गया है और यहाँ पर ब्रेक पैड और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट राइडर के लिए और यहाँ पर किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ पर DTSI की बैजिंग मिल जाती है इसके इंजन के ऊपर। यहाँ पर आपको जो है इंजन ऑयल कैप और यहाँ पर इसके इंजन के हेड के ऊपर एक स्पार्क प्लग भी दिया गया है। यहाँ से आप इसके ई कार्बोरेटर के दूसरी साइड देख सकते हो, जैसा कि इसका जो कार्बोरेटर है वो यहाँ से आपको देखने में मिल जाएगा। और इसका जो इंजन का जो कलर है वो मैट ग्रे कलर का दिया गया है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिज़ाइन को देख सकते हो, जो कि वही पुरानी वाली डिज़ाइन आपको इस बाइक में मिल जाती है। जैसा कि इसका जो एग्जॉस्ट है इसके ऊपर एक मेटल की प्लेट मिल जाती है जो कि सिल्वर मैट फिनिश में दी गई है। और यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट की डिज़ाइन को देख सकते हो। तो अब मैं बात करूँ इसकी ऑन रोड कीमत की, तो Bajaj Pulsar 125 split seat disc variant की ऑन रोड कीमत है एक लाख सात हज़ार पाँच सौ साठ रुपये, one lakh seven thousand five hundred sixty rupees. ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है Bajaj auto emporium Kolkata showroom का। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट कर दें, मैं आपको आपकी सिटी का on road price Bajaj Pulsar 125 का रिप्लाई करके बता दूंगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके मन में कोई डाउट है या कोई सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना, क्योंकि मैं ऐसे ही नई नई बाइक और स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।